Dear student, we have to discuss about the community service. Community service क्या है, पहले तो इसको अंडरस्टैंड करें। You may say unpaid work, वो एक पर्सन भी अनपेड वर्क कर सकता है, एक ग्रुप ऑफ द पीपल भी कर सकते हैं, इंस्टीट्यूशन के लेवल पे भी हो सकता है। देखिए, हमारे एजुकेशन का जो एक एस्पेक्ट है वो है betterment of the community. Betterment of the community के अंदर जो है, जो कम्युनिटी सर्विस प्रोवाइड की जा रही हैं उनमें अपना एक रोल प्ले करना। अब हम स्कूल के बच्चों को ये समझाने की कोशिश करते हैं कि you are the part of community. ज़िंदगी में एक बात याद रख लें, ये बच्चे को समझाने की ज़रूरत होती है कि दुनिया में हर चीज़ जो है वो पेड वर्क नहीं है, बल्कि ऐसे तमाम काम जिनके अंदर आप कम्युनिटी के बेनिफिट के लिए करेंगे तो वो आपको वॉलंटियर करने पड़ेंगे। अब देखिए, यहाँ पे दो चीज़ें आ जाती हैं। एक चीज़ तो हमारे पास ये है कि एक गुड सिटीज़नशिप के लिए आप वॉलंटियर काम करते हैं। सेकंड नंबर पे ये है कि आपकी एक रिक्वायरमेंट होती है कि फ़र्ज़ करें कि आपने सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट लेना है तो उससे पहले आपने एक दो तीन चार पाँच छः कोई छः सात कम्युनिटी सर्विस अवेलेबल है, आपने उसमें से कुछ परफॉर्म करना है और परफॉर्म करने के बाद उसका सर्टिफिकेट हासिल करना है, फिर आप क्वालिफाई करेंगे। अब ये कम्युनिटी सर्विस जो है वो मुख्तलिफ़ लेवल पर मुख्तलिफ़ सर्विसेज हैं, यानी स्कूल लेवल पर अलहदा कम्युनिटी सर्विस होंगी जो आपको प्रोवाइड करनी है, कॉलेज लेवल पर एक डिफरेंट फिनोमेना होगा और यूनिवर्सिटी लेवल पर हमारे पास डिफरेंट वे होगा। अब इन तमाम में हमारे पास जो नॉन पेइंग जॉब है कम्युनिटी सर्विस की, वो एक पर्सन भी कर सकता है, एक ग्रुप भी कर सकता है। यानी आप एक इंडिविजुअल टास्क भी दे सकते हैं कि जैसे हम कभी किसी ज़माने में पाकिस्तान के हवाले से भी बात थी कि जब हमारे पास एजुकेशन फॉर ऑल था तो उसमें ग्रेजुएशन के लिए ज़रूरी था कि आपने अपने इर्द गिर्द मोहल्ले में किसी भी एक शख्स को जो पढ़ा लिखा नहीं है, आपने उसको बेसिक एजुकेशन देनी है, यानी वो अपना नाम लिख सके, अखबार पढ़ सके, कुछ जो रीडिंग्स है वो कर सके। आप उसका एक सर्टिफिकेट लेंगे, सर्टिफिकेट लेने के बाद फिर आपको जो है डिग्री दी जाती थी।
ये पाकिस्तान के अंदर भी ये प्रैक्टिस होता रहा है। तो बुनियादी तौर पे इसका मेन मकसद क्या था कि आप कम्युनिटी की जो सर्विसेज हैं वो एक वॉलंटियरली भी एक काम करें और वॉलंटियर के बाद आपकी एसोसिएट कर दी गई आपकी डिग्री के साथ। अब आपका सर्टिफिकेट, आपकी डिग्री उस वक्त तक आपको इशू नहीं होगी जब तक आप एक सर्टिफिकेट पेश करेंगे और उस सर्टिफिकेट के अंदर आप ये बताएंगे कि जी मैंने ये एक नाख्वांदा फ़र्द था हमारी सोसाइटी का, वो बच्चा भी हो सकता है, एडल्ट भी हो सकता है, मैंने कम्युनिटी को सर्विस करते हुए इसको यहाँ तक पढ़ाया है और पढ़ाने के बाद ये मैंने इसको पढ़ा लिखा बना दिया।